हेलो एस्पिरेंट्स, कैसे हैं आप सब? कैसी तैयारी चल रही है आप सबकी? I hope सब अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, सबकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। Aspirants, welcome to our YouTube channel Knowledge Hub. Knowledge Hub में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम सभी एस्पिरेंट्स के लिए एक मज़ेदार कंटेंट लेके आए हैं जिसको पढ़ के आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं, उस कंटेंट की तरफ बढ़ते हैं और वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर करिए, वीडियो को Like करते हुए चलिए आगे बढ़ते हैं, अपना कंटेंट शुरू करते हैं।
स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं most important questions related to Haryana GK. Haryana GK के मोस्ट important questions की हमने सीरीज चला रखी है, ठीक है। छः सेट उसके हो चुके हैं और उसके बाद आज है नंबर सेवन पे। और ये सारे वो क्वेश्चन है जो HSSC जो CET exam अभी चल रहा है, जो होने वाला है अभी, और उन सभी एग्जाम में जो haryanagk पूछी जाएगी वो इन्हीं क्लासेस से पूछी जाएगी। तो जो भी कैंडिडेट्स जिनका CET का एग्ज़ाम है, HSSC CET का या फिर HPSC कोई भी एग्ज़ाम हो जहाँ पर haryanagk पूछी जाएगी, तो ये सारी क्लासेज आप करके चले जाइए। क्वेश्चंस यहीं से बनेंगे, घुमा फिरा कर यही सिलेक्टेड क्वेश्चन है, हरियाणा की हिस्ट्री से, ज्योग्राफी से यही क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। तो आज की क्लास में हम क्वेश्चन नंबर सिक्स हंड्रेड से आगे करेंगे, ठीक है। इसके अलावा एक क्वेश्चन सीरीज हमने और डाला कि करंट अफेयर की डाल रखी है हरियाणा की, और इसके अलावा ए, कुछ और जीके के क्वेश्चन हैं फोर हंड्रेड के अप्रोक्सीमेट चार क्लासेस उनके भी डाल रखी है, ठीक है। ये कंटिन्यू सीरीज चल रही है, इसमें से छः सीरीज, छः जो सेट है हमने प्रैक्टिस सेट वो डाल चुके हैं question bank series, और आज है question bank series का सेट नंबर सात। तो ये क्लासेस ज़रूर कंप्लीट देखिए। सौ सौ क्वेश्चंस की हम ये सीरीज करवा रहे हैं, फटाफट करवा रहे हैं, मैक्सिमम बीस मिनट की क्लास होती है, ठीक है। आप टू एक्स मोड में करके देख लीजिए ताकि आपको फटाफट रिवीजन करने में कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए आज की क्लास हम फिर से स्टार्ट करते हैं इसमें सभी क्वेश्चंस के साथ। सबसे पहला क्वेश्चन आज, आदि दिगंबर जैन तीर्थ अतिशय क्षेत्र कहाँ पर है? आदि दिगंबर जैन तीर्थ अतिशय क्षेत्र कहाँ पर हो? और यह है रानीला भिवानी के अंदर, रानीला के अंदर है आदि दिगंबर जैन तीर्थ, जो अब फिलहाल चरखी दादरी के अंदर आता है। रानीला पहले भिवानी डिस्ट्रिक्ट में था, अब चरखी दादरी डिस्ट्रिक्ट में है। अगला है, नारनौल में सतनामियों ने विद्रोह कब किया? सतनामियों ने नारनौल में विद्रोह किया था सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में। सतनामियों ने नारनौल में जो विद्रोह विद्रोह किया था वो सोलह सौ बहत्तर में किया था।
अगला है, हरियाणा पर अंग्रेजों ने कब अधिकार किया? हरियाणा पर अंग्रेजों ने कब अधिकार किया? जो वर्तमान हरियाणा है उस पर अंग्रेजों ने कब अधिकार किया? और वो किया था 1803 में, 1803 में किया था। अगला कि हरियाणा में फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी कहाँ पर है? फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी, और ये है मधुबन। मधुबन कहाँ पर है? करनाल में। फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी है जो फोरेंसिक साइंस की, और वो है मधुबन करनाल के अंदर। अगला है, हरियाणा में किस राज्य की पुलिस रूल्स चलते हैं? वो है पंजाब के। हरियाणा में जो फिलहाल पंजाब पुलिस के रूल्स हैं वो अब धीरे धीरे मॉडिफाई कर रहे हैं। पंजाब पुलिस रूल कब बने थे? वो बने थे 1934, 1934 में ये रूल्स बने थे। हरियाणा सरकार ने महिलाओं की सुरक्षा और सुविधा के लिए कौन से थानों की स्थापना की? वह महिला थाने। ठीक है, महिला थानों की स्थापना की थी। और महिला थाने अब प्रत्येक जिले में एक महिला थाना खोला गया है। सभी जो डिस्ट्रिक्ट हरियाणा के अंदर 22 जिले, सभी में एक एक महिला थाना खोल दिया गया है। महिलाओं की सहायता के लिए स्पेशल फीमेल से रिलेटेड जो कंप्लेंट है वो सुनी जाएंगी यहाँ पर। महिला थाने की शुरुआत कब हुई थी? ये रक्षाबंधन के दिन शुरुआत हुई थी। ठीक है, रक्षाबंधन कब था? 29 अगस्त 2015 को। 29 अगस्त 2015 को रक्षाबंधन के दिन महिला थानों की शुरुआत हुई थी। ठीक है, और आज हर डिस्ट्रिक्ट में एक एक महिला थाना खोला रखा है। ठीक, खोल रखा है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, गुरुकुल झज्जर में पुरातात्विक संग्रहालय किसने स्थापित किया था? गुरुकुल झज्जर में पुरातात्विक संग्रहालय किसने स्थापित किया था? स्वामी ओमानंद ने उन्नीस सौ उनसठ में। स्वामी ओमानंद 1959 में स्वामी ओमानंद ने किया था। नेक्स्ट है, हरियाणा का दूसरा सबसे बड़ा जिला कौन सा है? सबसे बड़ा, दूसरा सबसे बड़ा जिला है सिरसा। दूसरा सबसे बड़ा जिला कौन सा है? वो है सिरसा। उसका नेक्स्ट है, कुरुक्षेत्र स्थित सदाचार स्थल किसकी समाधि है? कुरुक्षेत्र में सदाचार स्थल, सदाचार स्थल किसकी समाधि है? वो श्री गुलजारी लाल नंदा दो बार भारत के कार्यवाहक प्रधानमंत्री रहे। जो भारत के दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे गुलजारी लाल नंदा, उनकी जो समाधि स्थल है वो है सदाचार स्थल। सदाचार स्थल जो कुरुक्षेत्र के अंदर है वहां पर इनकी समाधि स्थल बनी हुई है। कुरुक्षेत्र में सदाचार स्थल गुलजारी लाल नंदा। अगला है, चनेटी स्तूप किस जिले में है? ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया एग्जाम में बहुत बार, जगाधरी के अंदर। चनेटी स्तूप कहाँ पर है? जगाधरी यमुनानगर के अंदर है चटे, चनेटी स्तूप। गौकर्ण तालाब कहाँ पर है? गौकर्ण तालाब और ये रोहतक डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। गौकर्ण तालाब रोहतक डिस्ट्रिक्ट के अंदर है।
शेख चिल्ली का मकबरा कहाँ पर है? शेख चिल्ली का मकबरा है थानेसर के अंदर। शेख चिल्ली का मकबरा थानेसर के अंदर है। कौन से तीन नगर ट्राई सिटी कहलाते हैं? ट्राई सिटी में आते हैं चंडीगढ़, मोहाली और पंचकुला। चंडीगढ़, मोहाली और पंचकुला, इनको ट्राई सिटी के नाम से जाना जाता है। अगला है, एशिया का सबसे बड़ा कैक्टस गार्डन कहाँ पर है? एशिया का सबसे बड़ा कैक्टस गार्डन है पंचकुला के अंदर। पंचकुला के अंदर एशिया का सबसे बड़ा कैक्टस गार्डन स्थित है। गुरुद्वारा मंजी साहिब कहाँ पर है? मंजी साहिब जो गुरुद्वारा है और ये है अंबाला डिस्ट्रिक्ट के अंदर। गुरुद्वारा मंजी साहिब कहाँ पर है? अंबाला डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। अगला क्वेश्चन, टहलदास डेरा कहाँ स्थित है? टहलदास डेरा और यह कमाना फतेहाबाद के अंदर, फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट के अंदर कमाना जगह पर है टहलदास डेरा स्थित है। गेहूं शोध संस्थान कहाँ पर है? गेहूं शोध संस्थान और यह करनाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर। अगला है हरियाणा में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान एनआईटी, एनआईटी कहाँ पर है? वो कुरुक्षेत्र के अंदर है। और अगर आईआईएम पूछ ले, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट, वो है रोहतक के अंदर। आईआईएम रोहतक के अंदर है और एनआईटी है वो कुरुक्षेत्र के अंदर है। कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की पत्रिका का क्या नाम है? जो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी जारी करती है वो है कलानिधि। कलानिधि पत्रिका है जो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी की जाती है। कैथल में नवग्रह कुंड का निर्माण किसने करवाया था जिसकी वजह से छोटी काशी कहलाता है? कैथल को छोटी काशी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर नवग्रह कुंड स्थित है। अब क्वेश्चन ये है कि नवग्रह कुंड का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया था धर्मराज युधिष्ठिर ने, जो पांडव थे, युधिष्ठिर पांडवों में सर्वश्रेष्ठ, उसने करवाया था। युधिष्ठिर ने नवग्रह कुंड की स्थापना करवाई थी कैथल में, इसी वजह से कैथल को छोटी काशी के नाम से जानते हैं। ठीक है, एक ही क्वेश्चन के अंदर तीन क्वेश्चन हो गए हैं ये। फरल गांव, जिसको मेलों का गांव कहा जाता है, फाल्गु तीर्थ किस जिले में स्थित है? यह कैथल के अंदर फरल गांव है, जहां पर फल्गु तीर्थ के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर मेले, मेलों का शहर भी कहा जाता है, मेलों का गांव कहा जाता है इसको। कैथल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है फरल गांव। अगला है हरियाणा में पुलिस कमिश्नरी 2008 में सबसे पहले कहाँ लागू हुई? पुलिस कमिश्नरी सबसे पहले हरियाणा में बनी थी गुड़गांव के अंदर 2008 में। पुलिस कमिश्नरी सबसे पहले गुड़गांव के अंदर 2008 के अंदर हुई। भूतेश्वर महल कहाँ स्थित है? भूतेश्वर महल है जींद डिस्ट्रिक्ट के अंदर। भूतेश्वर महल जींद डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। कोस मीनार जो जीटी रोड पर जनता की सुविधा के लिए बनवाई गई थी, किसने बनाई थी? कोस मीनार जो जीटी रोड पर है और जनता की सुविधा के लिए बनाई थी, ये बनवाई थी शेरशाह सूरी ने। ठीक है, हरियाणा में अठासी है, शेरशाह सूरी ने बनवाई थी ये।
अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये हरियाणा की प्रसिद्ध बावड़ी जो जानी चोर की सुरंग के लिए प्रसिद्ध है कहाँ पर है? ये महम रोहतक के अंदर है। जानी चोर की जो सुरंग जो बोलते हैं बावड़ी, जानी चोर की सुरंग, ये है महम के अंदर। हरियाणा भारतीय सिनेमा में आरंभिक काल की प्रसिद्ध गायिका जोहराबाई कहाँ के रहने वाली थी? जोहराबाई जो इंडियन फिल्म सिटी में जो सिंगर थी वो कहाँ के रहने वाली थी? वो थी अम्बाड़ा डिस्ट्रिक्ट की। कहाँ के? अम्बाड़ा डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली हैं। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन काल का विराटनगर अब किस नाम से जाता है? विराटनगर को पिंजौर के नाम से जाता है। महाभारत काल में इसे पंजपुर कहा जाता था। विराटनगर को महाभारत काल में पंजपुर और अब पिंजौर के नाम से जाना जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 635, 635, और ये है कि कौन सा कस्बा 360 बावड़ियों का कस्बा कहलाता है? तो वो है पिंजौर। ठीक है, पिंजौर बावड़ियों का कस्बा कहलाता है। हरियाणा में कौन सा क्षेत्र हरड़ उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? हरड़ उत्पादन के लिए, और ये है मोरनी की पहाड़ियाँ। हरियाणा में हरड़ कहाँ पर होती है? मोरनी की पहाड़ियाँ। ठीक है, हरियाणा का कौन सा नगर साइंस सिटी कहलाता है? साइंस सिटी के नाम से जो जाना जाता है वो अंबाला कहते हैं। अंबाला को मिक्सी सिटी के नाम से भी जाना जाता है। तो कौन सा शहर साइंस सिटी? अंबाला है। उसके बाद अगला है 638, और क्वेश्चन है काबुली बाग कहाँ पर है? काबुली बाग, और ये है पानीपत के अंदर। काबुली बाग कहाँ पर है? पानीपत के अंदर है। बू अली शाह कलंदर, अली शाह कलंदर का मकबरा कहाँ पर है? ये है करनाल, दरगाह पानीपत में है। ठीक है, मकबरा करनाल में है। और अली शाह कलंदर जो दरगाह पूछ ले तो ये है पानीपत के अंदर। अगला क्वेश्चन है महर्षि वेदव्यास की तपोभूमि बस्तली किस जिले में स्थित है? और ये है करनाल के अंदर। महर्षि वेदव्यास की जो तपोभूमि है ये करनाल के अंदर है। गौतम ऋषि के आश्रम के लिए प्रसिद्ध गोंदर किस जिले में है? ये भी करनाल के लिए। महर्षि वेदव्यास और महर्षि गौतम ऋषि दोनों की जो तपोभूमि है वो करनाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। इसके बाद अगला है क्वेश्चन यह है कि महर्षि वेदव्यास के पिता पराशर का आश्रम कहाँ है? महर्षि वेदव्यास जिन्होंने महाभारत लिखी थी उनके पिता पराशर का आश्रम कहाँ पर है? यह है बहलोलपुर करनाल के अंदर। ठीक है, करनाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है।
अगला क्वेश्चन है, प्राचीन श्रीकंठ जनपद की राजधानी कौन सी थी? प्राचीन श्रीकंठ जनपद की राजधानी पूछा है और वह थानेसर कुरुक्षेत्रा। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध क्रांतिकारी मौलवी कलंदर ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों के खिलाफ झंडा बुलंद किया, कहाँ पर किया था ये? तो ये क्या था? पानीपत में मौलवी कलंदर था। ठीक है, इसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों के खिलाफ झंडा बुलंद किया था पानीपत डिस्ट्रिक्ट के अंदर। किस कस्बे में पांच नहरें निकलने के कारण इसे नदियों का नगर कहा जाता है? और वो है टोहाना फतेहाबाद। टोहाना फतेहाबाद, यहाँ पर पांच नहरें निकलती है, इसलिए इसे नहरों का नगर कहा जाता है टोहाना फतेहाबाद को। अगला क्वेश्चन है कि किस स्पेस शटल दुर्घटना में कल्पना चावला की मृत्यु हुई थी? और उसका नाम था कोलंबिया। कोलंबिया नाम है एक स्पेस शटल जो जहाज था उसमें आ रहे जो आ रही थी कल्पना चावला चांद से, और उसमें इनकी मृत्यु हो गई थी एक फरवरी 2003 को ये दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। ठीक है, इसमें कल्पना चावला की मृत्यु हो गई थी। क्वेश्चन अगला है 647, मामा भांजा मुगल सराय जो राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया कहाँ पर है? मामा भांजा मुगल सराय, और ये है घरौंडा। घरौंडा किसके अंदर आता है? करनाल के अंदर। ठीक है, मामा भांजा मुगल सराय ये घरौंडा करनाल के अंदर है। करनाल जिले का कौन सा गांव मेलों का गांव कहलाता है? और वो सालवन गांव। करनाल जिले का कौन सा गांव मेलों का गांव कहलाता है? सालवन गांव है वो। कर्ण झील, कर्ण स्टेडियम, ये दोनों कहाँ पर है? करनाल के अंदर। कर्ण झील पूछ ले वो भी करनाल में है, कर्ण स्टेडियम पूछ ले वो भी करनाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। अगला क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र के किस सरोवर पर सूर्य ग्रहण पर स्नान करते हैं? और वो है ब्रह्म सरोवर। ब्रह्म सरोवर जो पक्का जो बना हुआ सरोवर हो ब्रह्म सरोवर है। और इसका जो लंबाई और चौड़ाई का जो है, लंबाई है 1219 मीटर, चौड़ाई है 608 मीटर। ये ब्रह्म सरोवर की डायमेंशंस दे रखी है और इसे राजा कुरु ने खुदवाया था। ठीक है, कुरुक्षेत्र के अंदर है ब्रह्म सरोवर। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अहम भूमिका निभाने वाले नवाब अहमद अली गुलाम खान कहाँ के शासक थे? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अहम भूमिका निभाने वाले नवाब अहमद अली गुलाम खान कहाँ के शासक थे? और थे फर्रुखनगर। फर्रुखनगर कहाँ पर है? गुड़गांव के अंदर। ठीक है, नवाब अली गुलाम खान ये थे फर्रुखनगर गुड़गांव से। यमुनानगर में मुस्तफाबाद का नाम बदलकर क्या रखा गया है? जो मुस्तफाबाद यमुनानगर में था इसका नाम बदल के जो शहर का नाम रखा गया वो सरस्वती नगर। क्या रखा गया है? सरस्वती नगर।
अगला क्वेश्चन है, बौद्ध तथा जैन साहित्य जिस थूण या थूणा गांव का उल्लेख है वह अब किस नाम से जाना जाता है? बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य में गांव का जिक्र किया गया, गांव का नाम है थूण या थूणा। अब उस गांव का नाम क्या हो गया? वो है थानेसर। थानेसर को पहले थून या थूणा नाम से जानते थे, ठीक है। बौद्ध और जैन साहित्य में थानेसर का नाम थून या फिर थूणा करके लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर 654 है, गुड़गांव में 7 से 8 मार्च 2016 को हैपनिंग हरियाणा ग्लोबल समिट हुई थी, इसमें कितने एमओयू साइन हुए थे? तीन सौ सत्तावन। ये काफ़ी ठीक है, कोई बात नहीं। इसमें ये रखना, ये गुड़गांव के अंदर हैपनिंग हरियाणा समिट शामिल हुई थी गुड़गांव के अंदर। पौराणिक ग्रंथों में किसे सूर्यपुत्री और यम की बहन कहा गया? सूर्यपुत्री और यम की बहन, और वो कहा गया है यमुना नदी को। यमुना नदी को यम की बहन कहा जाता है और सूर्य की पुत्री कहा जाता है यमुना नदी को। सूरजकुंड का निर्माण किसने करवाया था? सूरजकुंड का निर्माण हुआ था तोमर वंश के राजा सूरजमल ने। तोमर वंश के राजा सूरजमल ने सूरजकुंड का निर्माण करवाया था। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। इसके बाद है व्हाइट पैलेस कहाँ पर स्थित है? और व्हाइट पैलेस है पटौदी महल। पटौदी कहाँ पर है? गुड़गांव के अंदर, ठीक है। व्हाइट पैलेस पटौदी के अंदर है व्हाइट पैलेस। हरियाणा का चंदन वृक्ष किसे कहते हैं? हरियाणा का चंदन वृक्ष किसे कहते हैं? और वो कहते हैं जाटी को, जाटी या खेजड़ी को। हरियाणा का चंदन वृक्ष कहा जाता है जाटी या खेजड़ी को, हरियाणा का चंदन वृक्ष कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में गेहूं का जीन बैंक कहां पर स्थापित किया गया है? गेहूं का जीन बैंक, और वह करनाल के अंदर। गेहूं का जीन बैंक कहां पर है? करनाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मेरठ के कोतवाल कौन थे? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एक बार पहले पूछा गया पेपर में। मेरठ के कोतवाल कौन थे जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी? वो थे राव किशन गोपाल। और राव किशन गोपाल कहाँ से थे? नांगल पठानी जो रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट के अंदर है वहां से थे। राव किशन गोपाल जो मेरठ के कोतवाल थे अठारह सौ सत्तावन की जिस समय क्रांति हुई थी वहां पे, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मेरठ के बैरकपुर छावनी से ही शुरू हुई थी। तो वहां कोतवाल थे राव किशन गोपाल और ये थे नांगल पठानी गांव रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट के अंदर। हरियाणा का प्रथम भीम अवार्ड किसे दिया गया था? हरियाणा का प्रथम भीम अवार्ड किसे दिया गया? गीता जुस्ती को, जो कुश्ती से संबंधित थी, गीता जुस्ती को।
अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है? वो रेवाड़ी है, जहां से छह रेलवे लाइन निकलती है। रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट है जो सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन है। 9 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को गांधी जी हरियाणा के किस स्थान पर आए थे? 9 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस यानी कि आज़ादी के बाद गांधी जी जब सबसे पहले भारत हरियाणा में आए थे जब, तो हरियाणा में सबसे पहले आए थे गुड़गांव के अंदर एक घासेड़ा जगह है, उस जगह आए थे गांधी जी 9 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। भारत आज़ाद होने के बाद गांधी जी सबसे पहले कहाँ पर आए थे? गुड़गांव डिस्ट्रिक्ट के अंदर घासेड़ा एक जगह है, वहाँ पर आए थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी की भारत में प्रथम गिरफ्तारी कहाँ हुई थी? महात्मा गांधी को जब भारत में सबसे पहले गिरफ्तार किया वो 10 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को पलवल में किया गया था गिरफ्तार। ठीक है, पलवल रेलवे स्टेशन से इनको गिरफ्तार किया गया था 10 अप्रैल 1919 को, और उस टाइम था ये रोलेट एक्ट आया था, उस समय की ये बात है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वैश्य हाई स्कूल रोहतक की 17 फरवरी 1921 को नींव किसने रखी थी? जो वैश्य स्कूल है रोहतक में, इसकी नींव रखी गई थी 17 फरवरी 1921 को, और ये रखी थी महात्मा गांधी जी ने। ठीक है, महात्मा गांधी ने। 22 अक्टूबर 1920 गांधी कांग्रेस की सभा में भाग लेने कहाँ आए थे? 22 अक्टूबर 1920 गांधी जी कांग्रेस की सभा में भाग लेने के लिए कहाँ आए थे? वो आए थे भिवानी डिस्ट्रिक्ट के अंदर। ठीक है, भिवानी डिस्ट्रिक्ट के अंदर। हरियाणा का ताजमहल किसे कहा जाता है? और वो है थानेसर में स्थित शेख चिल्ली का मकबरा। थानेसर में है शेख चिल्ली का मकबरा, जिसे हरियाणा का ताजमहल कहा जाता है। ये भी सफेद संगमरमर से बना हुआ है। थानेसर में स्थित शेख चिल्ली का मकबरा। अगला है, शास्त्रीय संगीत के लिए विख्यात पंडित जसराज का जन्म हरियाणा में कहाँ हुआ था? पंडित जसराज का जन्म हरियाणा के पीली मंदोरी हिसार, जो अब फतेहाबाद में, उस समय यह हिसार डिस्ट्रिक्ट के अंदर था पीली मंदोरी, अब यह फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। पंडित जसराज का जन्म हिसार डिस्ट्रिक्ट में हुआ था, लेकिन अब जो गांव है वो फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है। अगला क्वेश्चन कई बार पूछा गया कि नर नारायण गुफा किस जिले में, और यह है यमुनानगर में। नर नारायण गुफा यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। सुनीता शर्मा, संध्या और निर्मल गुलिया का संबंध किस खेल से है? और यह है जिम्नास्टिक से। ठीक है, सुनीता शर्मा, संध्या और निर्मला गुलिया ये जिम्नास्टिक के संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा पशु फार्म कहाँ पर है? और यह है हिसार डिस्ट्रिक्ट के अंदर। एशिया का सबसे बड़ा पशु फार्म कहाँ पर है? हिसार डिस्ट्रिक्ट के अंदर है।
अगला है जवाहरलाल नेहरू नहर किस नहर से निकलती है? जवाहरलाल नेहरू जे एल एन जो बोलते हैं, और ये निकलती है भाखड़ा नहर से। किस नहर से निकलती है? भाखड़ा नहर से। योग गुरु रामदेव के गुरु कौन थे? रामदेव जो गुरु है वो आचार्य बलदेव, ये बाबा रामदेव के गुरु हैं। अगला क्वेश्चन है हरियाणवी रामायण किसने लिखी? हरियाणवी रामायण किसने लिखी है? खुदा बख्श अहमद ने। हरियाणवी रामायण किसने लिखी? खुदा बख्श अहमद ने। हरियाणा में सैनिटरी उद्योग के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? सैनिटरी उद्योग के लिए जो हरियाणा में प्रसिद्ध है वो है बहादुरगढ़। हरियाणा में सैनिटरी उद्योग के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? बहादुरगढ़। बहादुरगढ़ डिस्ट्रिक्ट ने ध्यान रखना, बहादुरगढ़ एक झज्जर डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है, ध्यान रख लेना, ठीक है। हरियाणा के कालिदास कौन कहलाते? वो पंडित लक्ष्मीचंद। हरियाणा के कालिदास कौन कहलाते? पंडित लक्ष्मीचंद। वर्धन वंश की स्थापना किसने की थी? पुष्यभूति ने। वर्धन वंश की स्थापना किसने की थी? पुष्यभूति वर्धन ने, ठीक है। पुष्यभूति ने वर्धन वंश की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है जो सैंतीसवां सूरजकुंड मेला हुआ था 2024 का, सैंतीसवां सूरजकुंड मेला हुआ था 2024 में, इसमें सहभागी देश कौन सा था? तंजानिया था। और अगर स्टेट पूछ ले तो वो था गुजरात, यानी कि थीम स्टेट था गुजरात और थीम कंट्री था तंजानिया। सूरजकुंड मेला 2024 जो सैंतीसवां सूरजकुंड मेला हुआ था उसके बारे में है ये। मुंगिप्पा कहाँ पर है? मुंगिप्पा है तोशाम भिवानी के अंदर। मुंगिप्पा धाम कहाँ है? तोशाम डिस्ट्रिक्ट में भिवानी, तोशाम तहसील भिवानी के अंदर। पृथ्वीराज रासो किसने लिखी? पृथ्वीराज रासो और ये लिखी थी चंद्रवर दाई ने। चंद्रवर दाई ने पृथ्वीराज रासो लिखी थी। हरियाणा की दूसरी भाषा का दर्जा किसे दिया गया है? पंजाबी को। अच्छा क्वेश्चन था कि जिस टाइम हरियाणा आ, बना था एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, उस टाइम हरियाणा की पहली भाषा तो थी हरियाणवी हो गई, उस हिंदी हो गई सॉरी, दूसरी भाषा कौन सी थी? और वो थी तमिल। हरियाणा में पहली भाषा तो हिंदी थी, दूसरी जो आधिकारिक जो भाषा थी वो थी तमिल भाषा का दर्जा दिया गया था हरियाणा में दूसरी भाषा को, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है हरियाणवी बोली का विकास किस बोली से हुआ है? और वो है कोरवी। हरियाणवी बोली का विकास किस बोली से हुआ है? कोरवी से। शिव मंदिर के लिए प्रसिद्ध बागोत, बागोत किस जिले के अंदर है? ये महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है बागोत, ठीक है। बागोत में शिव मंदिर है।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग द्वारा हरियाणा के कितने स्मारकों को राष्ट्रीय महत्व घोषित किया गया है? और वो है चौबीस। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा हरियाणा के कितने स्मारकों को राष्ट्रीय महत्व घोषित किया गया है? चौबीस हैं। अक्टूबर 2015 में आरंभ की गई स्वाधार गृह योजना का संबंध किससे है? स्वाधार गृह योजना, और ये है महिलाओं की आर्थिक और सामाजिक सुरक्षा से। स्वाधार गृह योजना महिलाओं की आर्थिक और सामाजिक सुरक्षा से संबंधित है। सखी योजना जो महिलाओं और बाल विकास विभाग द्वारा शुरू की गई थी, उसका संबंध किससे है? सखी योजना है पीड़ित महिलाओं से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नाडा साहब गुरुद्वारा कहाँ है? ये है पंचकुला के अंदर। नाडा साहब गुरुद्वारा ये पंचकुला के अंदर है। फिल्म अभिनेता मनोज कुमार का संबंध हरियाणा के किस जिले से है? जो फिल्म अभिनेता एक्टर है मनोज कुमार, वो है हरियाणा के कैथल डिस्ट्रिक्ट से। इसके अलावा जो सुनील दत्त, ये भी एक एक्टर हैं और ये है यमुनानगर से। मनोज कुमार कैथल से, सुनील दत्त यमुनानगर से हैं। अगला क्वेश्चन, हर्ष और कर्ण का टीला कहाँ पर है? हर्ष और कर्ण का टीला ये थानेसर कुरुक्षेत्र के अंदर। हर्ष का टीला ये भी थानेसर कुरुक्षेत्र में, कर्ण का टीला ये भी थानेसर कुरुक्षेत्र के अंदर है। डेरा सच्चा सौदा कहाँ है? डेरा सच्चा सौदा है सिरसा के अंदर। ओखला बैराज से यमुना से कौन सी नहर निकलती है? ओखला बैराज एक जगह है, वहां में यमुना नदी से कौन सी एक नहर निकाली गई है और वो है गुड़गांव नहर, ठीक है। ओखला जो बैराज है वहां से यमुना नदी में से एक नहर निकाली गई है और वो है गुड़गांव नहर। अगला है चोटांग और टांगरी नदी किसकी सहायक नदी और ये घग्गर की। चोटांग और टांगरी नदी ये दोनों घग्गर नदी की सहायक नदियां हैं। किस भूगर्भिक काल में हरियाणा की भू संरचना में महत्वपूर्ण बदलाव हुए? किस भूगर्भिक काल में, ऐसा कौन सा पुराने काल में, वो था मैसोजोइक काल। मैसोजोइक काल में हरियाणा की भू संरचना में महत्वपूर्ण बदलाव हुए थे। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश के किस स्थान को जॉर्ज थॉमस ने अपनी राजधानी बनाया था? जॉर्ज थॉमस ने अपनी राजधानी बनाया था हांसी का किला। हांसी का किला उसको जॉर्ज थॉमस ने अपनी राजधानी बनाया था। अगला क्वेश्चन है, किस अभिलेख में हरियाणा का उल्लेख करते समय इसकी राजधानी दिल्ली बताई है? कौन सा अभिलेख था जिसमें हरियाणा का जिक्र हुआ और उसमें हरियाणा की राजधानी दिल्ली बताई गई? और वो है लाडनू अभिलेख। लाडनू अभिलेख में हरियाणा की राजधानी को दिल्ली बताया गया है।
अगला क्वेश्चन है 697, किस अभिलेख में चौहान राजाओं की हरियाणा विजयों का उल्लेख है? जो चौहान वंश के राजा थे उन्होंने हरियाणा पर विजय प्राप्त की थी और ये मिलता है बिजोलिया अभिलेख में, बिजोलिया अभिलेख में। और लाडनू अभिलेख में क्या मिलता है कि हरियाणा की राजधानी दिल्ली थी। हरियाणा में कुषाणकालीन मूर्तियों का मुख्य केंद्र कौन सा था? कुषाणकालीन जो मूर्तियां थी वो हरियाणा में कहाँ से मिलती है? और वो है रोहतक से। कुषाणकालीन मूर्तियां जो हरियाणा में थी वो रोहतक से मिलती थी। अगला क्वेश्चन है, आजाद हिंद फौज में किस सूरवीर ने सबसे पहले मणिपुर की भूमि पर अपना तिरंगा फहराया था? आजाद हिंद फौज के जो सूरवीर वो थे मेजर सूरजमल, मेजर सूरजमल थे और इन्होंने मणिपुर की भूमि पर सबसे पहले तिरंगा फहराया था। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये। लास्ट क्वेश्चन है, रानी सूरज कौर का संबंध किस रियासत से था? और रानी सूरज कौर थी कैथल डिस्ट्रिक्ट से। ठीक है, कैथल रियासत से संबंध था रानी सूरज कौर का। तो ये थे 100 क्वेश्चन आज की इस क्लास के अंदर प्रैक्टिस सेट नंबर 7 में। ठीक है, इससे पहले हम करंट अफेयर की क्लासेस भी डाल चुके हैं और क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 600 तक की 6 सीरीज हम डाल चुके हैं। ये 7वीं सीरीज है हरियाणा जीके की। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम सारे आपसे करवा रहे हैं। तो एग्जाम में जाने से पहले, क्योंकि आगामी जो छप्पन सत्तावन का एग्जाम जो होगा उसमें यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। तो ये हरियाणा जीके के सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हम आपको करवा रहे सिलेक्टेड क्वेश्चन है। जो भी एग्जाम होगा सीईटी मेंस का छप्पन सत्तावन का और भी किसी ग्रुप का, तो यहाँ से हरियाणा जीके क्वेश्चन बनते हैं। तो ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट हरियाणा जीके के क्वेश्चन है प्रैक्टिस सेट नंबर 7।
एस्पिरेंट्स, यही था आज की इस वीडियो में आपके लिए, ठीक है। और बाकी अगर कुछ नहीं समझ में आया या कुछ पूछना हो या फिर किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे पूछना हो, वीडियो बनवानी हो, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप हमारा चैनल Knowledge Hub को Subscribe ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स को रिकमेंड करें और वीडियो को Like करें, Share करिए, जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलते रहेंगे आपके साथ रोज़ रोज़ नए कंटेंट के साथ, नई अपडेट्स के साथ, ठीक है। और चैनल को Share ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। एक बार फिर से जो एस्पिरेंट्स, जो कैंडिडेट्स नए हैं वो चैनल को Subscribe ज़रूर करें अपने चैनल Knowledge Hub, ठीक है। मिलते हैं नए अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए बाय।